हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल पर एक another video.
State bank of India की बात करने की कोशिश करेंगे और Q4 का जो रिज़ल्ट नतीजे आने थे और पाँच छः दो हज़ार बीस को, तो वो आ चुके हैं। अब उनको समझने की कोशिश करते हैं और जानने की कोशिश करेंगे कि आने वाले नेक्स्ट क्वार्टर तक किस तरह का ये ट्रेड कर सकता है। जैसे कि अभी आप देख रहे थे लगभग 150 के आसपास था, काफ़ी इसमें एडवाइस दी जा रही थी लगभग 120 100 रुपये तक आ सकता है। फ़िलहाल रिज़ल्ट आ गया है तो उसकी बात करने की कोशिश करेंगे अब और समझने की कोशिश करेंगे जिस तरह से ये आज जंप किया है, लगभग 188, 199 के आसपास तक गया है।
अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप लोगों को यूट्यूब की तरफ से नोटिफिकेशन मिलेगा और इंडिया का जो Share market है, stock market है, उसका अपडेट, एनालिसिस सारा कुछ लेटेस्ट देने की कोशिश करते हैं।
188, 189 के आसपास तक गया है, तो इसको होल्ड करना चाहिए या प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए या भी अवॉइड करना चाहिए, तो ये सारा कुछ जानने की कोशिश करेंगे। एक बड़ा मुनाफा आया है और वो SBI कार्ड जो लिस्ट हुआ था उसमें हिस्सेदारी बेची गई थी उसके वजह से भी है और प्रोविज़न भी कम किया गया है। तो ये सारा कुछ इसमें देखने की कोशिश करते हैं। ये बीएसई का साइट है और उसमें ये आंकड़े दिए गए हैं, नंबर्स दिए गए हैं। आ, ये देखिए 31 मार्च 2020 का है। देखिए इंटरेस्ट अर्न को लगभग बासठ हज़ार छः सौ इक्यासी करोड़ का इकतीस तीन दो हज़ार बीस का है और इकतीस तीन दो हज़ार उन्नीस से मिलाने की कोशिश करेंगे और ये इकतीस बारह दो हज़ार उन्नीस पिछले क्वार्टर में क्या हुआ था, तो ये तीनों क्वार्टर को मिलाने की कोशिश करेंगे और इसका फिर एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे। और इस क्वार्टर में बासठ हज़ार छः सौ इक्यासी करोड़ का नेट इंटरेस्ट अर्न हुआ है और पिछली बार था लगभग बासठ हज़ार नौ सौ पिचासी करोड़ और दिसंबर में था sixty seven thousand six hundred ninety one crore. यानी मीन्स आप देखिए जो इंटरेस्ट अर्न हुआ है लगभग सेम है और दिसंबर के क्वार्टर में कुछ ज़्यादा था। और अदर इनकम में देखने की कोशिश करते हैं, देखिए तेरह हज़ार तीन सौ छियालीस करोड़ और इसमें था बारह हज़ार छः सौ पिचासी करोड़ का था और नौ हज़ार एक सौ पाँच करोड़, यानी मीन्स अदर इनकम में ज़्यादा हुआ है। और अब देखते हैं टोटल इनकम, देखिए छिहत्तर हज़ार सत्ताईस करोड़ का रहा है और पिछली बार था पचहत्तर हज़ार छः सौ सत्तर करोड़, यानी मीन्स आप मान के चलिए लगभग एक हज़ार पाँच सौ करोड़ का ज़्यादा, यानी मीन्स इसमें ज़्यादा हुआ है एक हज़ार पाँच सौ करोड़ का और छिहत्तर हज़ार सात सौ सत्तानवे करोड़ इसमें कम हुआ है दिसंबर के क्वार्टर के हिसाब से इसमें कम हुआ है। तो टोटल इनकम तो काफ़ी अच्छा रहा है इनका। अब एक्सपेंसेस देखने की कोशिश करते हैं इनका। देखिए इसमें एम्प्लॉय कॉस्ट का है और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है लगभग थर्टी नाइन थाउजेंड करोड़, लगभग उनतालीस हज़ार नौ सौ चौदह करोड़ का है, पिछली बार चालीस हज़ार इकतीस करोड़ का था और अभी है उनतालीस हज़ार नौ सौ तेरह करोड़। और इसमें एम्प्लॉयज़ कॉस्ट का है लगभग बीस हज़ार करोड़ का है और पिछली बार अट्ठारह हज़ार यानी मीन्स ज़्यादा हुआ है। टोटल एक्सपेंडिचर देखिए साठ हज़ार दो सौ तिरानवे करोड़ का था, पिछली बार था अट्ठावन हज़ार सात सौ सैंतीस करोड़ का और दिसंबर के क्वार्टर में था अट्ठावन हज़ार पाँच सौ पचहत्तर करोड़। और इसमें देखिए प्रोविज़न का है नेट ऑफ राइट तेरह हज़ार चार सौ पंचानवे करोड़, यानी मीन्स पिछली बार था सोलह हज़ार पाँच सौ एक करोड़। इसमें देखिए काफ़ी लमसम मान के चलिए ये तीन हज़ार करोड़ का तो राइट ऑफ कम हुआ है और पिछली बार था सात हज़ार दो सौ बावन करोड़, यानी मीन्स पिछली बार से एक तरह से डबल हुआ है। तो इसमें ठीक ठाक है। अब पिछले क्वार्टर से आप लगाएंगे तो डबल हुआ है, इसके क्वार्टर के हिसाब से लगाएंगे तो आप मान के चलिए कि ये आ, कम हुआ है। और कोई अब इसका प्रॉफिट में देखने की कोशिश करते हैं। प्रॉफिट में देखिए ये टोटल है नेट प्रॉफिट का है तीन हज़ार पाँच सौ अस्सी करोड़, यानी मीन्स पॉइंट एट वन, तीन हज़ार पाँच सौ इक्यासी करोड़ का प्रॉफिट रहा है और पिछली बार था आठ सौ अड़तीस करोड़। अब देखिए कितना बढ़िया इनका प्रॉफिट रहा है और लगभग 98 प्रतिशत, नाइन्टी एट परसेंट इनके ब्रांचेस खुले थे कोविड नाइन्टीन के बीच में, जो कामकाज हो रहा था, जैसे लेन देन तो हो ही रहा था। और पिछली बार था लगभग पाँच हज़ार पाँच सौ तिरासी, दिसंबर के क्वार्टर में पाँच हज़ार पाँच सौ तिरासी करोड़, यानी वहाँ से लगभग दो हज़ार करोड़ की कमी है और इसके हिसाब से काफ़ी गुना ऊपर की तरफ है। तो अच्छा खासा प्रॉफिट है एक तरह से आप मान के चलिए ये माइनस में नहीं है, मेन है माइनस में नहीं है। और आ, अगर माइनस में होता तो तब बड़ी दिक्कत होती है स्टॉक में, बट ये है कि जो प्रोविज़न है वो कम किया गया है और ये प्रॉफिट काफ़ी अच्छा है। तो स्टॉक तो एक तरह से ऊपर की तरफ भाग गया है। अब इसका ग्रॉस एनपीएज और नेट एनपीएज और ईपीएस देखने की कोशिश करते हैं। देखिए ईपीएस में है फोर का है, पिछले यानी मीन्स ठीक ठाक है। और देखिए सिक्स का दिसंबर के इसके हिसाब से कमी है। और रिज़ल्ट देखिए एक तरह से मिक्स टाइप का, बट पिछले क्वार्टर से तो ठीक ठाक ही है। और ग्रॉस एनपीएज में क्या रहा है देखते हैं, six point one five percent और पिछली बार था सेवन पॉइंट फाइव थ्री, यानी मीन्स ग्रॉस एनपीएज में भी कमी आई है। और नेट एनपीएज में देखिए two point two three percent का है और थ्री परसेंट पिछली बार था तो, और दिसंबर के क्वार्टर में टू पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट, तो नेट एनपीएज में भी कमी पेशी हुई है। तो रिज़ल्ट तो SBI का ठीक है और आने वाले समय में लॉन्ग टर्म वालों को काफ़ी अच्छा रिटर्न दे सकता है। अब जो Q1 का रिज़ल्ट रहेगा, अगर Q2 के साथ मिला के देते हैं तब तो अब अनलॉक वन चल रहा है इस वक्त। अब इसमें अच्छा खासा अब ग्रो होना चाहिए। और रजनीश कुमार जो उन्होंने जो चीफ हैं रजनीश कुमार जी, तो उन्होंने क्या कहा है उसको भी जानने की कोशिश करेंगे अभी। और इन्होंने देखिए एक येस बैंक का भी इन्वेस्टमेंट की बात बताने की कोशिश की है। इसमें देखिए येस बैंक का भी बताया इन्होंने, देखिए लगभग 6000 करोड़ रुपए जो इन्वेस्टमेंट किया गया था। एक तरह से येस बैंक को आप SBI का आप सब्सिडरी का मान के चल सकते हैं, सब्सिडरी का बैंक मान के चल सकते हैं। 48 प्रतिशत इनमें हिस्सेदारी है, तो लमसम मान के चलिए अभी वो सत्ताईस अट्ठाईस रुपये के आसपास है। और तीन साल के अंदर जो जिन्होंने ऊपर के लेवल पर फंसे हैं येस बैंक में, तो SBI का एक तरह से उसमें अब सब्सिडरी कंपनी है, तो मान के चलिए कि येस बैंक भी आने वाले समय में काफ़ी अच्छा रिटर्न दे सकता है और होल्ड करने की कोशिश करनी चाहिए। एक नया इन्होंने कुछ प्लान किया है रिलायंस ग्रुप के साथ मिलकर कि अगर आप एफडी करते हैं तो उनका हेल्थ इंश्योरेंस शायद फ्री मिलेगा, कुछ ऐसा एक न्यूज़ आ रही है बीच में, येस बैंक की बात बताने की कोशिश कर रहे हैं, येस बैंक की, तो उसके अनुसार काफ़ी एफडीज आ सकती हैं येस बैंक में। सब्सिडरी कंपनी है और आने वाले समय में काफ़ी अच्छा का रिटर्न दे सकता है। जो ऊपर के लेवल पर फंसे हैं तो होल्ड ही करना चाहिए उन लोगों को। और जिस तरह से अभी देखा होगा कि जब लगभग लमसम 90 के आसपास तक चला गया था, तो आने वाले समय में हो सकता है कि एक साल या डेढ़ साल के बाद येस बैंक वहाँ तक जाने की कोशिश कर सकता है। तो रिज़ल्ट तो ठीक ठाक है, प्रोविज़न भी कमी हुआ है। अब नेक्स्ट क्वार्टर के लिए रजनीश जी ने क्या कहा है, जो इनके चीफ हैं SBI के, तो उन्होंने क्या कहा है वो देखने की कोशिश करते हैं। देखिए कंपनी के जो चेयरमैन होते हैं, जो कंपनी के जो प्रबंधक होते हैं, चेयरमैन होते हैं, उनकी बात को बहुत गौर से सुनना चाहिए। और SBI के जो रजनीश कुमार हैं और सीएनबीसी आवाज़ से बात करते हुए उन्होंने कहा है कि 21.8 फीसदी ग्राहकों ने मोरेटोरियम की सुविधा ली है। की गई। उन्होंने बताया कि 8000 करोड़ रुपए के नए एनपीएज हुए हैं। कोरोना संकट में बैंक की अट्ठानवे फीसदी शाखाओं में कामकाज हुआ है और चौथी तिमाही में डिपॉजिट और लोन में बैंक का Market Share बढ़ा है। देखिए बहुत सारे अब क्या होगा कि आने वाले समय में भी इस तरह के दिखेगा कि जो बड़े बैंक्स हैं, चाहे प्राइवेट हो चाहे आप SBI की बात बताने की कोशिश कर रहे हैं, इनमें ज़्यादातर लोन लेने की कोशिश करेंगे लोग। और SBI का कुछ इंटरेस्ट रेट भी कम रहता है। SBI का बैलेंस शीट बेहद मजबूत है, हम भविष्य में किसी भी चुनौती से निपटने को तैयार है। और ये रजनीश कुमार जी का बयान है जो चेयरमैन है। स्पेशली देखिए जो नए इन्वेस्टर्स हैं, और ये बहुत महत्वपूर्ण होता है कि जो कंपनी है उनके चेयरमैन क्या बोलते हैं। जैसे कि SBI एक तरह से पीएसयू बैंक है ये, बट ये है कि उनको सारी जानकारी होती है, तो वो उनका एक एक वर्ड बहुत महत्वपूर्ण होता है। अब जैसे चुनौतीपूर्ण से निपटने को तैयार है तो उनका इशारा एक तरह से Q1 और Q2 की तरफ है। तो अब बैंक में तो कामकाज हो रहा है तो लोन भी बटेंगे उसमें। एक दिक्कत ये है कि जो मॉरेटोरियम जो बढ़ाया गया है, तो आने वाले समय में कुछ न्यूज़ आ रही हैं कि आ, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि लोगों की सुविधा दी जाए लगभग दो लाख करोड़ का, तो उसमें आरबीआई ने कहा है कि इस तरह से नहीं कर सकते हैं, बैंकों को दिक्कत होगी तो, और वो कोर्ट में चल रहा है और उसका इंटरेस्ट का तो होना ही चाहिए क्योंकि इंटरेस्ट से ही बैंक चलते हैं। तो अभी तो फिलहाल इक्कीस फीसदी की मॉरेटोरियम की सुविधा दी गई है ग्राहकों द्वारा।
रजनीश कुमार जी का बयान था और रिजल्ट दिखाने की कोशिश है। अब Share में देखिए जो लॉन्ग टर्म के लिए बने हुए हैं तो उनको होल्ड करने की कोशिश करनी चाहिए, और जो कमज़ोर दिल के हैं या फिर जिनको प्रॉफिट हो रहा है तो कुछ प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए और जो प्रॉफिट का है वो SBI में रह, रहना देना चाहिए, ये व्यू रह सकता है। और जो खरीदना चाहते हैं, जो कुछ व्यूअर्स पूछने की भी कोशिश कर रहे हैं, तो अगर करेक्शन में मिलता है SBI तो डेफिनेटली इसको खरीदने की कोशिश करिए। और नेक्स्ट क्वार्टर तक ऐसा लग रहा है कि अभी SBI अगर डाउन में मिलता है तो बढ़ेगा भी बहुत तेज़ी से, क्योंकि प्रॉफिट भी है, क्योंकि बैंक में प्रॉफिट हुआ है, लॉस नहीं हुआ है। तो नेक्स्ट अगर Market गिरती है ज़्यादा तब फिर कुछ करेक्शन होने की उम्मीद रहेगी, बट अब यहाँ से ज़्यादा पीएसयू बैंक गिरेंगे नहीं। और SBI में कोशिश ये करनी चाहिए लंबे समय के लिए उनको होल्ड करना चाहिए, जो कमज़ोर दिल के हैं उनको प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, जो खरीदना चाहते हैं अगर नीचे की तरफ आता करेक्शन मिलता है तो खरीदने की कोशिश करनी चाहिए।
आप लोगों को इसी तरह से इंडिया का जो Share market है, stock market है, उसका अपडेट, एनालिसिस सारा कुछ लेटेस्ट देने की कोशिश करते हैं। फिर कोई नया वीडियो लेके आएंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।